हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होप आप अच्छे होंगे। तो ये आज की ही एक न्यूज़पेपर की कटिंग है और ये REET से संबंधित है और इसमें REET के बारे में बताया गया है कि फॉर्म कब से फिलअप करवाए जा सकते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं, बोर्ड REET 2022 की तैयारी में जुटा है, अप्रैल माह में भराए जा सकते हैं ऑनलाइन फॉर्म। और बाकी इसे देख लेते हैं इसके अंदर दे रखा क्या है, ठीक है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा REET 2022 की तैयारी में जुट गया है। यह माना जा रहा है कि अगले मई अगले महीने यानी अप्रैल अप्रैल में बोर्ड की कभी भी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो सकती है। आगे दे रखा है कि बोर्ड ने अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र भरवाने के लिए फॉर जो फर्म यानी जो एक संस्था होती है जो फॉर्म फिलअप करवाती है, फर्म की तलाश करना या तलाश करना शुरू कर दिया है। बोर्ड को REET 2022 की शीघ्र ही ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू करनी है। बोर्ड ऑनलाइन आवेदन अलग एक एजेंसी के माध्यम से भरवाएगा। इसके लिए बोर्ड के REET कार्यालय की ओर से एक फर्म की तलाश के लिए विज्ञापन जारी कर दिया, जिसके लिए 28 मार्च तक आवेदन मांगे गए। ठीक है, फर्म का मतलब यहाँ पे कोई संस्था हो सकती है जो फॉर्म फिलअप करवाएगी, जो डाटा जो भी हम फिलअप करते हैं डॉक्यूमेंट्स का, उससे संबंधित है। तो इसका मतलब ये होता है कि अप्रैल में आपके फॉर्म फिलअप हो जाएंगे। ठीक है, बाकी जो लेवल टू रद्द हुई थी, जिनका छब्बीस सितंबर और सोलह अक्टूबर को परीक्षा हुई थी, वो रद्द हुई थी। रद्द होने के बाद अब उन्हें फॉर्म फिलअप करना भी पड़ सकता है, लेकिन उन्हें चार्ज नहीं करना होगा, पैसे नहीं देने होंगे। ये आपके मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कह चुके हैं। ठीक है, तो ये अच्छी खबर है कि इसका मतलब यही होता है कि अप्रैल में अगर फॉर्म फिलअप हो जाते हैं आपके, तो अप्रैल, फिर उसके बाद मई और जून और जुलाई, यानी आपको तीन महीने का टाइम मिल जाएगा। अप्रैल का साथ ही चलेगा जो फॉर्म फिलअप का। तो ये अच्छी खबर है। REET का जो भी एग्ज़ाम है वो डेट आपको मालूम होगा, तेईस या चौबीस जुलाई को हो सकती है। ये भी संभावित डेट है और जो विज्ञप्ति आती है उसी में कन्फर्म होगा कि डेट कन्फर्म कौन सी होगी। ठीक है, बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।